तो चलिए सर एक क्वेश्चन मैं लिख लेता हूं पहले और आप इसको सॉल्व करिएगा। Example, mister X working in X Y Z limited with salary 50,000 per month and he receive following. Number 1, HRA 20,000 per month and rent paid 15,000 per month. He stay in Delhi. Number 2, children education allowance, children education allowance 500 per month for 3 children, for 3 children. 3 hostel expenditure allowance rupees 500 per month for each children, each child. 4 city compensatory allowances 2500 रुपए पर मंथ, 2500 पर मंथ। 5 2500 per month. Uniform allowances या medical allowances, medical allowances 1500 per month. Six, six uniform allowance दस हजार, out of which 3000 expense. Seven, he he invest in LIC rupees 1 lakh for deduction, for deduction, for deduction under section 80C, for deduction under section 80C। लीजिए क्वेश्चन बड़ा छोटा सा बनाया मैंने, ज़्यादा कुछ नहीं है, बस मुझे एक टेस्टिंग आपको करके दिखाना है सर के चक्कर क्या है ये ओल्ड रिजिम नो रिजिम। ये हमारा क्वेश्चन है। इस ओल्ड रिजिम और न्यू रिजिम की वजह से मैं समझता हूँ सिर्फ परेशानी स्टूडेंट को ज़्यादा हो गई है। चलिए मैं यहाँ पे ओल्ड रिजिम के लिए निकालूँगा, यहाँ पे न्यू रिजिम के लिए निकालूँगा, और निकाल रहा हूँ मैं taxable salary for mister X. हाँ एक बात और, मैंने क्वेश्चन में रिक्वायरमेंट नहीं लिखा, मैं ओरली बोल देता हूँ, स्पेस नहीं है। हमें टैक्सेबल सैलरी और टैक्स लाइबिलिटी दोनों निकाल के दिखाएँगे इसमें, और टैक्सेबल सैलरी और टैक्स लाइबिलिटी दोनों दिखाएँगे और दोनों से करके दिखाएँगे, ओल्ड रिजिम से भी और न्यू रिजिम से भी, ठीक है ना, दोनों से हम करने वाले हैं। चलिए अब सबसे पहले बेसिक सैलरी देखते जाइएगा, आप समझते जाइएगा, मैं कर रहा हूं अभी आपके लिए पर्टिकुलर।
न्यू टैक्स रेट में कंडीशन अभी समझ में आ जाएगा जिन बच्चों को नहीं आया, बस मुझे थोड़ा सा ना बेसिक बेसिक सैलरी सर पचास हजार महीने का है, बारह महीने तक काम होगा, तो चाहे न्यू रिज्यूम हो चाहे ओल्ड रिज्यूम हो, सैलरी रहेगा छह लाख रुपए। समझिएगा, नोटिंग देखिए बाद में, पहले समझ लो आप। तो रहेगा कितने, छह लाख रुपए। इसके बाद सेकंड पॉइंट है हमारा डीए, इसको मिल रहा है क्या? नहीं, मैं लिख देता हूं डीए ट्वेंटी परसेंट ऑफ बेसिक, और ये रिटायरमेंट बेनिफिट का है। सर यहाँ डीए भी आ गया, डीए कितना आएगा, ट्वेंटी परसेंट ऑफ बेसिक, यानी आपका छह लाख का ट्वेंटी परसेंट एक लाख, और ये सारा रिटायरमेंट बेनिफिट है, ठीक है। इसके बाद एचआरए मैंने बोला, सर एचआरए की बात करें तो एचआरए मिलता है आपको बीस हजार महीने की, और बीस हजार रुपये महीने की तो साल की हो गई दो लाख चालीस हजार। अगर आप जाते हैं न्यू रिज्यूम में तो बोला गया किसी भी अलाउंस का हम आपको डिडक्शन नहीं देंगे जो स्पेशल अलाउंसेस है, तो एचआरए का कोई डिडक्शन, और अगर ओल्ड में रहते हैं तो आपको दस तेरह ए के अंडर एग्जेम्पशन मिलता है। और एग्जेम्पशन कैसे दिया जाता है, जो लास्ट क्लासेस में सीखा था, तीन पॉइंट। नए रिज्यूम में जाओगे तो सर कुछ नहीं है जी, आप दो चालीस यहां लिख दीजिए, आप ज्यादा कैलकुलेशन नहीं करना। लेकिन वही आप रहते हो सर ओल्ड रिज्यूम में, तो यहां मैं एक एचआरए की कैलकुलेशन करूंगा। एक्चुअल रिसीव आपका था, एक्चुअल रिसीव बीस हजार यानी टू फोर्टी, टू फोर्टी हो गया ना, बीस हजार रुपए पर मंथ है, टू फोर्टी। रेंट पेड कर रहा है पंद्रह हजार, तो सर रेंट पेड और क्या करते थे, minus ten percent S R B salary retirement benefit. तो रेंट पेड हो गया, आपने बताया एक अस्सी माइनस, अब सैलरी निकालना पड़ेगा। सैलरी सर था छह लाख रुपए, और इस छह लाख में से डीए ऐड करेंगे तो मैंने बताया सर डीए जितने भी दे रखे हैं वो सारा इसी का है, तो एक बीस, मतलब सात लाख बीस हजार का दस परसेंट लेंगे, कितने आ गए, बहत्तर हजार। तो सर ये क्या निकल के आया, नहीं, एक लाख आठ हजार। अगला कहता है दिल्ली में रह रहा है तो फिफ्टी परसेंट ले ले हम सेवन ट्वेंटी का, तो जो बनता है हमारा तीन लाख कितने, साठ हजार। इन तीनों में से जो लोअर रहेगा ना उसका मिल जाएगा आपको एग्जेम्पशन। इन तीनों में से जो लोअर रहेगा एग्जेम्पशन, यही सीखा है सर हमने, बिल्कुल। इन तीनों में से एक लाख आठ हजार है तो एक लाख आठ हजार मैं माइनस कर दूँगा, और अब जो ओल्ड वाले में जो टैक्सेबल करते हैं माइनस करेंगे इसमें से, तो सर दो चालीस एक बत्तीस। पहले तो ये पॉइंट समझ लीजिए आप। सर नए वालों ने क्या बोला, आपका टैक्स रेट कम कर रहे हैं लेकिन जो डिडक्शन थे सब खत्म कर रहे हैं। लेकिन पुराने वालों ने बोला भैया टैक्स रेट तो ज्यादा है लेकिन डिडक्शन आपका बरकरार रहेगा। तो एचआरए का डिडक्शन मिल गया है। डिडक्शन मिलने का मतलब जितना मिला था वो सब पे टैक्स नहीं लगाया, कुछ माइनस करके एग्जेम्पशन मिल गया है। बेसिकली डिडक्शन गलत वर्ड है, एग्जेम्पशन मिल गया है। एग्जेम्पशन और डिडक्शन में क्या फर्क है बाद में देख लेंगे। और सर एचआरए नए रिज्यूम में क्या हुआ, fully taxable. Sir point number one हमने डन कर लिया, अब आ जाते हैं पॉइंट नंबर टू पे। पॉइंट नंबर टू क्या कहता है, चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस पाँच सौ रुपए फॉर थ्री चिल्ड्रन, यानी सर चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस तो पाँच सौ रुपए गुणा में बारह, छह हजार तीनों के लिए, ईच चिल्ड्रन नहीं बोला, माइनस में तीन चिल्ड्रन के लिए है, तो सौ मल्टीप्लाई दो इंटू में बारह, यानी सर सेक्शन टेन कहता है चौबीस सौ माइनस करिए और आपका टैक्सेबल जो हो जाएगा कितने होंगे, छब्बीस सौ, छत्तीस सौ, थर्टी सिक्स हंड्रेड। लेकिन न्यू रिज्यूम कहता है ऐसा कुछ नहीं है आपके लिए, कितना टैक्सेबल करो, छह हजार। मेरे हिसाब से मैंने पाँच सौ बोला ना, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। पहले देखिए कोई डाउट यहां तक, किसी को डाउट समझ में आ रहा है? आपको ओल्ड और न्यू कंपेयर करके चलना है कि नए में क्या हमें ध्यान रखना है, आपको सारी बातों को, प्रोविजन को याद रखना है। तीसरे पॉइंट पे कहता है हॉस्टल एक्सपेंडिचर पाँच सौ रुपए ईच चाइल्ड के लिए दिया गया। अब कितने चाइल्ड है आपको पता ही है, तीन है, तो हॉस्टल, हॉस्टल कितने हो गए हमारे, पाँच सौ मल्टीप्लाई थ्री मल्टीप्लाई ट्वेल्व, तो सर आपने कहा ये अठारह हजार हो गया, थोड़ा शॉर्ट फॉर्म में लिख लिया, कितने हो गए सर, अठारह हजार माइनस एग्जेम्प्ट कहा गया तीन सौ रुपए हम एग्जेम्प्ट कर देंगे, इंटू में बारह इंटू में दो, बहत्तर सौ रुपए एग्जेम्प्ट तो बच जाएँगे दस हजार आठ सौ ओल्ड में। नए वाले में बोला भैया ऐसा कुछ माइनस करने नहीं देंगे हम आपको, अठारह का अठारह रहेगा। समझ पा रहे हैं आप? पता चल रहा है ना डिफरेंस? क्योंकि एक बार आपको डिफरेंस पता चल गया तो मेरे लिए आसान हो जाएगा, मैं फटाफट आगे बोलूँगा तो आपको याद रहेगा बस। सर इसके बाद हमारा CCA, city compensatory allowances, CCA, sir इसमें तो पहले कोई एग्जेम्पशन था ही नहीं, इंटू में बारह, तो पहले सर कोई एग्जेम्पशन नहीं था, तो अब कौन सा देंगे ये? अब भी कोई एग्जेम्पशन नहीं रहेगा। CCA city compensatory allowances fully taxable allowances का पार्ट था, तो ओल्ड में भी पूरा टैक्स लेते थे और नए में तो सब बोल ही रहे हैं सब पे टैक्स दो भाई। इसके बाद मेडिकल पंद्रह सौ रुपए, मेडिकल कितने हो गए पंद्रह सौ इंटू में बारह। सर पहले भी नहीं था इसमें एग्जेम्पशन, पुराने टाइम पे हुआ करता था जो खत्म हो गया, अब भी नहीं दिया हमने। Uniform allowances, sir uniform allowances is not special allowances, uniform allowances generally official allowances है हमारा, और जितना रिसीव करोगे, जितना पैसे बचा लोगे पॉकेट के अंदर, वो टैक्सेबल ही होगा, चाहे ओल्ड रिजीम हो न्यू, यहाँ पे कोई ऐसा चेंज नहीं है। तो यहाँ पे रखा गया यूनिफॉर्म अलाउंसेस में सर आपको टोटल ना यूनिफॉर्म अलाउंसेस मैंने बताया दस में से आपने खर्च कर दिए तीन, तो दस माइनस में तीन, तो यहाँ भी सात हजार आ जाएगा। कुछ बच्चे के माइंड में क्वेश्चन हो सकता है, मैं दोबारा बोल देता हूँ, यूनिफॉर्म अलाउंसेस ऑफिस के ऊपर खर्चा कर रहे हैं सर, तो ये ऐसा अलाउंसेस था जो कि पहले भी एग्जेम्प्ट नहीं था, अगर आप सारा बचा लेंगे तो टैक्सेबल ही है, तो एक तरीके से फुल्ली टैक्सेबल है ना, पहले भी तो बचा रहे हो तो, तो अब भी फुल्ली टैक्सेबल है जितना बचा रहे हो, तो इसमें कोई बदलाव नहीं हुआ। सर यहाँ पे एक और इन्वेस्टमेंट डाल देते हैं, इसने अपने फादर का ट्रीटमेंट करवाया है, अपने फादर का जहाँ पे पचास हजार रुपए का खर्चा किया है इसने, ठीक है, एक लिख दिया मैंने जनरली। सर और कुछ तो है नहीं, टोटल करते हैं, टोटल करते हैं छह लाख, इसका नाइन लाख, इसका थोड़ा कलर चेंज कर ले यार। आपने बताया ग्रॉस टोटल नौ लाख इक्कीस हजार, सर दूसरे का क्या सेम ही आएगा?
दस लाख उनतालीस हजार, ठीक है, दस लाख उनतालीस हजार। अभी ये तो डिडक्शन का पार्ट है, मैं बता देता हूं, ये एटीडी का पार्ट है, वैसे हालांकि कराए नहीं, लेकिन मैं तो सिर्फ फर्क दिखाना चाहता हूं। ये सर एटीडी में डिडक्शन मिल जाएगा, सिर्फ मैं समझाना चाह रहा हूं आपको, ठीक है ना। का नहीं देंगे तो मैं बस बताना चाह रहा हूं आपको, सबको विजुअल है प्रॉपर। अब माइनस क्या करेंगे सर, माइनस स्टैंडर्ड डिडक्शन पचास हजार रुपए। नए वाला बोलता है ऐसा कुछ नहीं करेंगे हम, सिर्फ आपको हमने बता दिया टैक्स रेट कम हो गया है, उसके बाद की कहानी तो स्टार से समझ जाओ आप। Eight seven one four double zero, दस, यानी न्यू रिजिम के हिसाब से आपका टैक्सेबल सैलरी दस लाख उनतालीस हजार है, ten lakh thirty nine thousand rupees, और ओल्ड रिजिम के हिसाब से eight lakh seventy one thousand four. तो समझ पा रहे होंगे कि न्यू रिजिम जब लाया तो उन्होंने इनकम हमारा क्या करा, इंक्रीज, लेकिन टैक्स रेट डिक्रीज करा, तो कहीं ना कहीं वहीं पे लेके हमें आ गए वो। अभी तो आगे लाइबिलिटी निकालेंगे तो देखेंगे ये क्या निकला हमारा टैक्सेबल सैलरी। अब निकालेंगे टैक्सेबल इनकम, अगले पेज पे चलते हैं सर। टैक्सेबल इनकम, अभी किसी का भी डाउट नहीं ले रहा मैं, स्क्रीन पे देख ही नहीं रहा अभी, तो किसी का भी मैं देख ही नहीं रहा स्क्रीन पे, ताकि मैं एक बार पहले सारे कॉन्सेप्ट करा दूं आपके। मुझे पता है कुछ बच्चों के बहुत सारे क्वेश्चन होंगे, फिर मैं एक साथ ही ले लूंगा। सर दोनों के हिसाब से, ठीक है, ये ओल्ड के हिसाब से, ये न्यू के हिसाब से। Sir taxable salary from income from, पहला हेड income from salary, इसके ऊपर पता क्या लिखेंगे, computation of taxable income सर एक होता है टैक्सेबल सैलरी, तो सिर्फ एक हेड से पूछ रहा है, यहाँ पे टैक्सेबल इनकम मतलब सारे हेड से पूछ रहा है। समझ में आया दोनों में फर्क? टैक्सेबल इनकम का मतलब सारे हेड से और टैक्सेबल सैलरी का मतलब सिर्फ एक हेड से, बाकी के हेड यहाँ पे है ही नहीं, तो हमारा यही हो जाना है। तो eight seventy one four hundred, eight seventy one four hundred, और सर यहाँ दूसरे पे ten thirty nine, ten thirty nine. अब तो कुछ है नहीं सर जोड़ने के लिए, तो यही आ गया सर हमारा gross total income. Taxable income नहीं आया, अभी आएगा ग्रॉस टोटल इनकम। अगर आपको याद हो ना पहली क्लास, तो पहले दूसरी क्लास के अंदर मैंने बताया था आपको कैसे निकालते हैं पाँचों हेड। यहाँ पे इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी आ जाता, इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन आ जाता, इनकम फ्रॉम अदर सोर्स आ जाता, इनकम फ्रॉम पीजीबीपी, क्योंकि एक्स का ऐसा कोई इनकम है ही नहीं तो सब जीरो, तो इसलिए मैंने इसे ले लिया। ठीक है, अब यहाँ पे यही टोटल आ जाना है सर eight seven one four double zero. पहली क्लास के अंदर ये सारी बातें थोड़ी थोड़ी बताई हुई है मैंने। माइनस कर देंगे डिडक्शन। सर डिडक्शन जो होता है ना, ये ना चैप्टर सिक्स भी है, कई बार बोल देते हैं चैप्टर सिक्स ए के अंदर गिवन है, तो हम सेक्शन पे अभी ज्यादा ध्यान नहीं दे रहे। एक बार चैप्टर खत्म हो फिर रिवीजन में हम चार्ट में जब करेंगे तो सारे सेक्शन को भी रिवाइज करेंगे। सर एटीसी के अंदर डिडक्शन क्वेश्चन में मैंने लिखा है स्पेशली, अभी आपको पता नहीं सर एटीसी में क्या डिडक्शन होता है, बस इतना समझिए कि डिडक्शन का मतलब जीटीएस ग्रॉस टोटल इनकम में, जीटीएस कह रहा हूं, ग्रॉस टोटल इनकम में से माइनस करने को डिडक्शन बोलते हैं। तो मैंने क्वेश्चन में खुद बोल दिया सर इसका डिडक्शन एटीसी में मिलेगा, तो मिलेगा मतलब आपका डिडक्शन कितने रुपए का खर्चा था उसका, इन्वेस्ट किया था एक लाख रुपए, तो मैं उसे एक लाख रुपए का डिडक्शन दूँगा। लेकिन न्यू रिजिम बोलता है नहीं नहीं, हम ऐसा कोई डिडक्शन नहीं देंगे आपको। यानी सैलरी के अंदर तो बातें बोली, उसके बाद भी फिर उसने क्या करा, अपने फादर के ट्रीटमेंट पे खर्चा किया, तो एटी डी के हिसाब से डिडक्शन मिलता है। मैंने स्पेशली लिख दिया, अभी तो आपको दिमाग ही नहीं लगाना सर एटी डी क्या, नहीं सोचना आपको। कितना खर्चा किया पचास, तो पचास पूरे डिडक्शन मिल जाएँगे इसे, तो कितने मिल गए इसको। और न्यू रिजिम बोलते हैं नहीं फादर हो चाहे कोई भी हो, हम तो नहीं देंगे माइनस करने। अब आएगा टैक्सेबल सैलरी।
सरकार की चालाकियों को समझो, टैक्सेबल इनकम सॉरी, यहाँ पे आपकी इनकम बन जाएगी माइनस सात लाख इक्कीस चार सौ और यहाँ पे इनकम अब निकालना होगा आपको टैक्स। तो दोनों को कंपेयर भी कर रहे हैं। मैं ऐसा नहीं कह रहा कि हमेशा ओल्ड रिज्म से कम टैक्स आएगा और ऐसा भी नहीं कह रहा कि न्यू रिज्म में हमेशा टैक्स ज़्यादा आएगा, कुछ भी हो सकता है। बस आप सोचो कि बेनिफिट जो है हमारे बहुत सारे छीन लिए गए टैक्स रेट नाम कम करने, टैक्स का रेट कम करने के नाम पे हमारे सारे बेनिफिट छीन लिए। सैलरी में इतने डिडक्शन थे, सब छीन लिए उन्होंने। एटीसी से लेके एटीयू तक के डिडक्शन थे, वो भी छीन लिए हमसे उन्होंने। दिया कुछ भी नहीं, बस इनकम बढ़ा दिया उन्होंने। अब चलिए टैक्स कैलकुलेशन कर लेते हैं अगले पेज पे। टैक्सेबल इनकम है ना, तो दोनों के लिए नेक्स्ट पेज पे सेपरेट कर लेता हूँ मैं। तो सर ये चीजें ना, अब आपकी इनकम है नहीं, आप बोलोगे टैक्स रेट कम हो गया, बोलोगे और डिस्कस भी करोगे सरकार ने इस बार टैक्स रेट कम कर दिया है, पहले 20 था अब हो गया 10। लेकिन जो टैक्स पेमेंट करता है ना, सच्चाई उनको पता चलता है कि सरकार ने कितना बड़ा धोखा कर दिया उनके साथ। चलिए सर, ये ओल्ड वाला है और ये न्यू वाला है, यानी रेट ओल्ड रेट के हिसाब से निकालूँगा न्यू। यहाँ पे निकलेगा टैक्सेबल लाइबिलिटी, ठीक है सर, ओल्ड वाले के हिसाब से न्यू वाले के हिसाब से। सबसे पहले मैं यहाँ पे लिख देता हूँ फ्रंट में सर, ओल्ड वाले के हिसाब से मेरी इनकम जो बन रही है सात इक्कीस चार सौ है, यानी यहाँ पे जो मैं निकालने वाला हूँ वो सात इक्कीस चार सौ पे टैक्स, और नए वाले में दस लाख उनतालीस हजार। नए वाले में नए रेट को अप्लाई करेंगे, पुराने वाले में पुराना। चलिए सर व्हाइट से करते हैं। अप टू 250, चाहे नया हो या पुराना हो, निल। इसके बाद नेक्स्ट 250, चाहे नया हो चाहे पुराना हो, 5% दोनों में। तो यहाँ पे सर 12,500 बनता है और यहाँ भी 12,500। अब यहाँ पे बचे सर पता है कितने, सिर्फ 2,14,000। तो मैं अब यहाँ हाईलाइट कर देता हूँ, ये मैं कर रहा हूँ ओल्ड के लिए।
नेक्स्ट दो लाख चौदह हजार, क्या पांच ही गए ना, तो दो इक्कीस चार सौ, ओके दो इक्कीस चार सौ, ये ओल्ड वाले के लिए कर रहा हूं। कितने परसेंट सर? सीधा बीस, सीधा बीस, तो दो इक्कीस चार सौ पे सीधा सर बीस, चौवालीस दो सौ, नहीं नहीं अभी रुक जाइए, अभी रुक जाइए, करेंगे ना, पहले निकालें। और एक चीज याद रखिएगा, eighty seven A, eighty seven A sir क्या है? रिबेट। एटी सेवन ए का रिबेट दोनों के लिए है, पुराने वाले के लिए भी है, ऐसा मत समझना वो भी छीन लिया, कुछ तो रहने दिया हमारे पास। अब यहां पे निकालते हैं एक बार, चलिए सर न्यू के हिसाब से। न्यू तो क्या कहता है, नेक्स्ट 250, फिर से नेक्स्ट 250 पे लेंगे 10%, मतलब अभी खत्म नहीं हुआ, अभी साढ़े सात का हिसाब ही हुआ है, ढाई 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 साढ़े सात। नए वाले में तो इनकम 10 लाख से ऊपर है सर, तो अभी और आगे चलेंगे। फिर न्यू नेक्स्ट, क्योंकि पुराने वाले में इनकम खत्म, नेक्स्ट 250 कितने परसेंट? पंद्रह, सैंतीस हजार पांच सौ, अभी खत्म नहीं हुआ, अभी है बैलेंस 39। मैं रेट भी लिख देता हूं सर, कुछ बच्चे सोच रहे होंगे सर पता नहीं कहां कहां से निकाले जा रहे हैं, तो ये तो जीरो है, ये एट द रेट 5% और ये वाला एट द रेट सीधा 20% लगा है, और यहां लेकिन एट द रेट 10% था, और यहां एट द रेट 15% और यहां at the rate 20%, 39,000 into 20%, 70। Sir अब निकालते हैं टोटल, बारह पांच सौ फिफ्टी सिक्स सेवन एटी, बारह पांच सौ पच्चीस हजार सैंतीस पांच सौ एटी टू। देखा टैक्स रेट कम हो गया हमारा, सरकार ने कैसे आपके जेब से पैसे निकाले, टैक्स रेट कम हुआ, आपको तो रेट कम दिख रहा था, लेकिन आपकी टैक्स लाइबिलिटी अभी यहां नहीं रुकी, अभी सेस भी लगाएंगे प्लस 4%। बच्चा पूछ रहा था सर 4% क्या है? हेल्थ, कोरोना की वैक्सीन फ्री मिली, कहां से? यहीं से। एजुकेशन, आप पढ़ाई में पढ़ रहे हो, केजरीवाल बोल रहे हैं हम ये पढ़ा रहे हैं वो पढ़ा रहे हैं, लेकिन वहां से पैसा नहीं आ रहा, पैसा यहां से आ रहा है एजुकेशन का, ठीक है ना। वो बोल रहे हैं हमने ये कर दिया वो कर दिया, लेकिन पैसा सेंटर से ही जा रहा है। Education cess sir, health education cess दोनों केस में 4% ही, इसमें कोई बदलाव नहीं है।
टू सर अब टैक्स लाइबिलिटी आएगा। ये सही से निकाला ना किसी ने, ज़्यादा कम तो नहीं निकाला? सही है पक्का ना? मेरे को लग नहीं रहा है ये अस्सी हज़ार। सैंतीस, दो पचास, साठ हो भी सकता है। अब देखिए, मेरा पर्पस था, मेरा पर्पस था क्या? मेरा पर्पस था आपको समझाना कि न्यू रिजिम, ओल्ड रिजिम क्या चीज़ है। मेरा पर्पस ये नहीं है कि आप उसमें परेशान हो जाओ कि सरकार ने हमारे साथ क्या कर दिया, आपकी इनकम भी नहीं है, तब भी आप परेशान हो सकते हैं कुछ बच्चे कि हमारे साथ तो बुरा हो गया है, तो आपको कुछ नहीं सोचना। तो सिंपल सी बात है सर, जब हमें सैलरी निकालना होगा और एग्जामिनर बोलेगा ये था डिडक्शन, सर सैलरी चैप्टर के बेसिस पे एमएलए वाला अलाउंसेस एग्जेम्प्ट नहीं होगा, स्टैंडर्ड डिडक्शन नहीं मिलेगा, प्रोफेशनल टैक्स नहीं मिलेगा, और एग्जेम्पशन आपका परकिजेट्स के भी कुछ कैंसिल किए गए, लीव ट्रेवल कंसेशन नहीं मिलेगा, एचआरए नहीं मिलेगा, स्पेशल अलाउंसेस का डिडक्शन नहीं मिलेगा, एंटरटेनमेंट अलाउंसेस का नहीं मिलेगा। सिर्फ ये थे सैलरी। मैं सैलरी वाले पॉइंट हाईलाइट कर देता हूँ जिसके ऊपर फोकस करना है आपने। सर एक है हमारा, बाकी मैंने इसको ना लाइन से जो नए टेन ईयर मैंने अपडेट्स किया है, फिर से अभी अपडेट किया है मैंने, शायद कल परसों प्रिंट होने जाएँगे, तो ये लाइन से मैंने कर दिया उसको। नहीं कुछ ज़्यादा अपडेट नहीं किया, ये कुछ टेबल वगैरह मैं चार्ट वगैरह आपको तो कराऊँगा ही, आपका क्या दिक्कत है। देखो income tax के अंदर क्या रहता है कि अभी एक बार और मैं बनाऊँगा फिर अपडेट हो जाएगा, तो ज़्यादा अपडेट नहीं होता। सर अपडेट का मतलब क्या है सर? सिंपल सिंपल छोटे छोटे पॉइंट मैं कोशिश करता हूं कि आसानी से चार्ट के फॉर्म में आप लोगों के पास दे दिया जाए। जिस पे मैंने हाईलाइट किए हैं ये पॉइंट सैलरी से रिलेटेड है, बाकी पॉइंट अदर चैप्टर से रिलेटेड है, तो आपको ध्यान नहीं देना उस पर।
सर इसके बाद पहले बताइए, यहाँ तक मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, यहाँ तक सारा मैंने एक क्वेश्चन किया, क्वेश्चन को दो फॉर्मेट में डिवाइड कर दिया, ओल्ड रिजिम और, समझ में आया सर ओल्ड रिजिम में क्या था और न्यू रिजिम में क्या था, उसके हिसाब से सरकार ने जो टैक्स रेट है क्या डिडक्शन दिया, और फिर हमारा लास्ट में लाइबिलिटी कंपेयर किया। तो हमने देखा सर कि न्यू रिजिम ऑप्ट करने में हमारा नुकसान है तब अगर हमारे पास डिडक्शन हो। मान लो मैं एलआईसी में पैसे नहीं डालता, मैं एटीडी का डिडक्शन ही क्लेम नहीं करता, मैं एचआरए का ही मैं नहीं लेता, तो भैया जब मैं ये सारे काम नहीं करता तो यहाँ पे ये वाले पॉइंट भी माइनस नहीं होते, तो ऑब्वियस है ये इनकम भी बढ़ के आता। जब दोनों ही इनकम समान आगे बढ़ के तब तो मैं न्यू रिजिम पे ही जाऊँगा, क्योंकि जब दोनों इनकम सेम है, एक जगह रेट कम है तो मैं न्यू रिजिम पे चला जाऊँगा। लेकिन दोनों जगह में देखा जाए तो एक इनकम हमारी कम आ रही है और एक इनकम ज्यादा आ रही है, तो चेक करना पड़ेगा कि न्यू रिजिम होगा ओल्ड रिजिम। ऑनर्स के अंदर एक टैक्स प्लानिंग के नाम से भी सब्जेक्ट है, पर्सनल टैक्स प्लानिंग या कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग, ठीक है। उसके अंदर यह पूछा जाएगा, बताइए, दोनों क्वेश्चन दे दिया ओल्ड रिजिम, तो आप कमेंट में करिए कि जो एसएससी है, टैक्स पेयर है, उसको कौन सा रिजिम ऑप्ट करना पड़ेगा। अब ये जो बताया ये पूरा सॉल्व करना है और उसी के हिसाब से आपको बताना है सर यहाँ पे ओल्ड रिजिम ऑप्ट करेगा क्योंकि यहाँ पे टैक्स लाइबिलिटी क्या है, कम है कंपेयर टू न्यू रिजिम। तो ये बस लास्ट में कमेंट, ये आंसर है आपका जिसका टैक्स प्लानिंग होगा, जिसका भी एग्जाम्पल क्वेश्चन, क्वेश्चन आएगा पूरा सैलरी का। कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग है या टैक्स प्लानिंग है, पर्सनल टैक्स प्लानिंग, हाँ। और प्रोग्राम के अंदर वो है मेरे ख्याल सेमेस्टर नंबर चार में या पाँच, चार में। तो पीटीपी के भी मैंने कर, का, अभी टैक्स टेन ईयर आपको मार्केट में नहीं मिलेंगे क्योंकि काफ़ी सारे अमेंडमेंट है। अगर टाइम मिला तो अगर वो मैंने लिख दिया, सारा अरेंज कर दिया तो तो आ पाएगा, नहीं तो आपको जो कॉलेज में है वही। लेकिन हाँ, इस बात का ध्यान रखिएगा, जिनके पास income tax है वो पर्सनल टैक्स प्लानिंग गिफ्ट है उनके लिए, फ्री का सब्जेक्ट। क्वेश्चन पूरा यही, बस बोलेंगे कमेंट करिए कि एसएससी को क्या ऑप्ट करना है। आपने एक जगह सैलरी करा, दो पेपर में काम बन गया, वहाँ भी सैलरी पंद्रह का फिक्स आना है, यहाँ भी सैलरी पंद्रह का फिक्स आना है, ठीक है ना। तो वो चीजें हैं। और जो b.com प्रोग्राम वाले बच्चे अगर इसको रिटेन कर पाए तीसरे सेमेस्टर में तो चौथे में वो पीटीपी ले लेते हैं, जिससे काम क्या हो जाता है उनका आसान हो जाता है। तो चलिए फटाफट नोट करिए। अब एक बार डाउट सेशन, डाउट ले लेते हैं फटाफट।